So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और अगर आप एक इंट्राडे ट्रेडर हो तो गाइज़ आप हमारे telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो। स्टॉक मार्केट इन इसका नाम है, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो गाइज़ वीडियो को करते हैं कंटिन्यू और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं REC Ltd की। REC Ltd इसे कहा जाता है। स्टॉक में अगर देखें तो दो बड़ी न्यूज़ यहाँ पर आ रही है। सालों बाद यहाँ पर एक तगड़ा मौका आपको मिल सकता है। साथ ही गाइज यहाँ पर बात करेंगे एक Dividend शेयर की भी, और बिल्कुल आपको रैक में बीस रुपये हर शेयर पे फ़ायदा हो सकता है। तो कैसे आगे मैं बताऊंगा, तो बिल्कुल यहाँ पर पहले देख लेते हैं स्टॉक ने लास्ट ट्रेडिंग सीजन क्या परफॉर्मेंस यहाँ पर बताई है। तो यहाँ पर आप देखोगे 122.60 रुपीज़ के अराउंड यहाँ पर ये शेयर हमें क्लोजिंग देता हुआ नज़र आया था। वही अगर देखेगा इस तो 3.45 रुपीज़ तक की गिरावट रही है 2.74% के बेसिस पे। यहाँ पर गिरावट के पीछे एक न्यूज़ है वो बताऊँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस, यहाँ पर REC Ltd में एक न्यूज़ आ रही है। REC board okay rupees 1.2 trillion market borrowing program for 2023 to 2024। So guys यहाँ पर अगर देखें तो मार्केट की ओर से एक प्रोग्राम चलाया जाता है जिसे कहते हैं मार्केट बोरोइंग प्रोग्राम। यानी यहाँ पर कोई भी स्पेसिफिक कंपनी मार्केट से पैसा उठाती है, बिल्कुल, और यही चीज़ REC Ltd कर रही है। REC Ltd यहाँ पर 1.2 ट्रिलियन यानी अगर देखेगा इस वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ का पैसा ये मार्केट से उठाने वाले हैं। और यहाँ पर अगर देखें इस न्यूज़ की भनक काफ़ी पहले से ही थी यहाँ पर, क्योंकि इससे भी पहले एक न्यूज़ सामने आई थी और जिस, जिस टाइम ये न्यूज़ आई थी तब भी गिरा था ये शेयर। बट गाइस यहाँ पर अगर देखें अब भले ही इसमें गिरावट हो बट रिकवरी जल्द ही आएगी, इस न्यूज़ के कारण गिरा था। क्योंकि यहाँ पर इस न्यूज़ के पहले भी अगर आप देखोगे तो REC ने एक चीज़ यहाँ पर अनाउंस की थी कि वो यहाँ पे 500 मिलियन का यहाँ पर जो अब बॉन्ड है यहाँ पर ग्रीन बॉन्ड के थ्रू वो रेस करने वाले हैं लगभग 500 मिलियन डॉलर। तो ये न्यूज़ तब भी हमें देखने को मिली थी। और गाइज यहाँ पर अगर देखें इन न्यूज़ के बाद भी स्टॉक्स में पिछले कुछ दिनों से हम बेहतरीन तेज़ी देख रहे हैं। बेहतरीन तेज़ी यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है।
आप अगर आप देखते हो गाइस तो पाँच दिनों में शेयर 4.75 रुपीज़ के अराउंड यहाँ पर बढ़ चुका है। 4.03% के बेसिस पे ग्रोथ नज़र आ रही है। यहाँ से स्टॉक ने काफ़ी अच्छे मोमेंटम्स बताए, यहाँ से स्टॉक गिरना हुआ, गिरता हुआ दिखा। वही अगर आप देखोगे तो एक महीने में ये जो शेयर है ये आठ रुपये पचपन पैसे तक की रैली यहाँ पर बता चुका है। सेवन पॉइंट फिफ्टी परसेंट के बेसिस पे शेयर में हमें ग्रोथ नज़र आ रही है और गिरता भी है तो एक प्रॉफिट बुकिंग होगी। तो किस रेंज में आपको बाय करना चाहिए, एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हम आगे देखने वाले हैं। और यहाँ पर आप देखोगे गाइस तो सिक्स मंथ में शेयर sixteen point fifty five rupees के अराउंड यहाँ पर बढ़ चुका है। 15.61% के बेसिस पे यहाँ पर आप देखोगे तो शानदार ब्रेकआउट स्टॉक्स में मिले हैं। यहाँ पर शानदार सपोर्ट शेयर ले रहा है, तो ऐसी चीज़ें हमें देखने को इसमें मिल रही है। और यहाँ पर वॉल्यूम को देखकर लगता है कि जो गिरावट हमें देखने को मिली last trading season last Friday जो गिरावट हमें देखने को मिली वो गिरावट यहाँ पर जल्द ख़त्म हो सकती है और स्टॉक यहाँ पर जल्द ही तगड़ी रिकवरी बता सकता है। शेयर में एक अच्छा तगड़ा मोमेंटम आ सकता है गैस, इस चीज़ की हम उम्मीद कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे तो लास्ट ट्रेडिंग सीजन यहाँ पर वन करोड़ के अराउंड की डिलीवरी स्टॉक में उठाई गई थी, 49 लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी था। और उससे एक दिन पहले की बात करूँ तो एक करोड़ का ट्रेड वैल्यू और 54 लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी। तो वॉल्यूम यहाँ पर तगड़ा नज़र आ रहा है। और लेवल्स की भी बात कर लूँ तो लेवल्स भी तगड़े हैं। तो पहले हम फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर देखेंगे कि कल क्या स्टॉक में मोमेंटम्स रह सकते हैं, कल क्या रैली हमें देखने को मिल सकती है। तो पहले तो आप देख सकते हो गाइस, एक गैप डाउन हुआ था यहाँ पर फ्राइडे के दिन, एक गैप डाउन हुआ था क्योंकि मार्केट यहाँ पर गैप डाउन के बाद काफ़ी हद तक गिरना स्टार्ट हो गया था। उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखते हो तो स्टॉक ने एक गिरावट के बाद इस रेंज पे सपोर्ट लिया, इस रेंज पे इसने सपोर्ट लिया। फिर उसके बाद आप देखोगे तो स्टॉक ने एक हाई लगा, फिर यहाँ से शेयर गिरा, फिर इस रेंज से गिर, गिरता हुआ स्टार्ट हुआ और इसी ट्रेड लाइन को फॉलो करते हुए नीचे आ रहा था। बट कहीं ना कहीं आप देख सकते हो कि ये इस पर्टिकुलर लेवल तक सपोर्ट ले रहा है और यहाँ पर आप इसे बिल्कुल एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न भी कंसिडर कर सकते हो, एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न आप कंसिडर कर सकते हो। और यहाँ पर हमें ब्रेकआउट भी मिल चुका है गैस, एक ब्रेकआउट के बाद ये शेयर ऊपर की ओर कंटिन्यू कर रहा है रैली। और जो टारगेट है one hundred and twenty five rupees five rupees तक, एक सौ पच्चीस रुपये तक ही जा सकता है क्योंकि ब्रेकआउट हमें मिल चुका है। और यहाँ से ये ग्रोथ बिल्कुल ऊपर की ओर जाएगी, एक सौ पच्चीस रुपये का जो लेवल है ये इजी तरीके से अचीव हो जाएगा। और यहाँ पर अगर ब्रेकआउट मिलता है, इस रेंज को भी ब्रेक करता है, तो कल के दिन ही 126 के लेवल तक भी अचीव कर सकता है। सो गाइस बट ब्रेकआउट यहाँ पर मिल चुका है तो ऊपर का थोड़ा आपको वेट करना होगा, एक गैप फिलिंग प्रोसेस होगी। बट इसी के इसके बाद अगर आप देखो तो कुछ ऐसी चीज़ें भी है जो नेगेटिव इसमें नजर आती हैं, क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे गाइस तो स्टॉक में पहले यहाँ पर ऊपर गया, फिर नीचे आया, तो ये सपोर्ट यहाँ पर ले रहा है, फिर यहाँ से एक जंप आया, फिर नीचे आया, फिर सपोर्ट इसने लिया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर सपोर्ट इसने लिया।
तो कहीं ना कहीं यहाँ पर आप देखोगे तो एक head and shoulder type pattern यहाँ पर क्रिएट हो रहा है। बट यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि अगर ये इस रेंज को नीचे की ओर ब्रेक करता है तो एक फॉल यहाँ से कंटिन्यू होगा और इस फॉल के साथ साथ जो एक गैप अप्स यहाँ पर हुए, जो गैप यहाँ पर ऑफ हुए हैं, उन गैप्स को ये फिल करने की कोशिश करेगा और इस रेंज को अगर ये नीचे की ओर ब्रेक डाउन कर देता है तो एक फॉल क्लियरली आने वाला है। एक सौ सोलह रुपये का लेवल एक इंपॉर्टेंट बाइंग लेवल है आपके लिए, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। जो सोच रहे लोग कि रैक बढ़ रहा है कि खरीदे या नहीं, तो गाइस यहाँ पर अगर देखें तो कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं। और गाइस यहाँ पर अगर देखें ऑलरेडी एक बड़ा रिजेक्शन ये ले रहा है शेयर, बड़ा रिजेक्शन ले रहा है, तो कैसे मैं आगे बताऊंगा, बट उससे पहले आप देखोगे तो ये बिल्कुल प्रॉपर प्राइस एक्शन के हिसाब से ये काम कर रहा है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पर भी अगर ट्रेड लाइन बनाता हूँ तो एक ब्रेकडाउन देखने को मिलता है, यहाँ पर अगर ट्रेड लाइन बनाऊँ तो एक ब्रेकडाउन आना बाकी है। सो रिजेक्शन की हमने बात की, तो रिजेक्शन आप देखो तो इस पर्टिकुलर रेंज से ये रिजेक्शन ले रहा है, क्योंकि यहाँ पर अगर देखेगा इस तो पहले ये यहाँ पर रिजेक्शन ले चुका है, यहाँ पर रिजेक्शन ले चुका है और फिर से ये गिर के आ रहा है। तो एक चीज़ यहाँ पर ये भी समझ लो कि ये स्टॉक नीचे वहाँ से इस पर्टिकुलर रेंज से रिजेक्शन ले रहा है, बट यहाँ पर ब्रेकआउट मिला है, तो एक सौ सोलह का लेवल है बाइंग लेवल, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, तो एक सौ सोलह तक भी ये आ सकता है। बट वही अगर देखेगा तो एक गिरावट के बाद एक, एक तगड़ा रिवर्सल भी स्टॉक में आना बाकी है, तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। तो गाइज़ यहाँ पर अगर देखें स्टॉक में मैंने एक चीज़ आपको कही कि कई सालों का रिकॉर्ड यहाँ पर ब्रेक हो रहा है, तो आपको ये इस रेंज पे समझ में आ जाएगा। एक रेंज यहाँ पर क्रिएट हो रही है दो हज़ार दस के बाद और अभी तक इसने ये लेवल ब्रेक नहीं किया, तो बहुत सालों बाद ये इस लेवल को टच करने की कोशिश करेगा और यहाँ से एक बड़ा जंप हमें देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर अगर देखें गाइस तो अगर आप एनालिसिस नहीं करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन यहाँ पर कर सकते हैं। और वही अगर देखें कि Dividend शेयर को भी अगर डिस्कस करें तो यहाँ पर वेसुवियस सर्ल इंडिया लिमिटेड इसका नाम है, one thousand six hundred and one rupees का शेयर है और Dividend कंपनी की ओर से दिया जा रहा है। आठ रुपये पच्चीस पैसे का फाइनल Dividend है और छब्बीस अप्रैल दो हज़ार तेईस से पहले बाय करते हो तो आपको बिल्कुल ये Dividend का फ़ायदा मिलने वाला है। सो गाइज आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और गाइज साथ ही हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना। इसकी लिंक आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank you.